मित्रो नमस्कार चंदरा इंस्टिट्यूट के यूटूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूँ सिपी मिस्रा आज हम आपके लिए लाए हैं आर्थिक समिक्षा और बजट जुलाई में जब नई सरकार का गठन हो चुका था तो एक तरीके से पूर्ण रूप से बजट जो पूर्ण बजट था वो पारित हुआ और उसके पहले बजट के पहले आर्थिक समिक्षा प्रस्तुत की गई तो इस विडियो में हम आर्थिक समिक्षा और बजट ये दोनों चीजे लेखेंगे क्योंकि यहां से कोशन काफी पूशे जाते हैं तो चलिए सुरुवात करते हैं आर्थिक समिक्षा 2018 बित्ती वर्ष 2018 की आर्थिक समिक्षा नियमित बजट 2019-2020 की प्रस्तुती से एक दिन पूर्व चार जुलाई 2019 को बित्त मंत्री निर्मला सीतार्मन ने संसत में प्रस्तुत किया यानि कि चार जुलाई एक तो डेट याद रखेगा कि वर्ष 2019 का जो नियमित बजट है वो किस दिन प्रस्तुत किया गया था तो एक तो एक डेट याद रखेगा चार जुलाई का 2019 को आर्थिक समिक्षा 2018-19 प्रस्तूत किया है आर्थिक समिक्षा 2018-19 के अनुसार इस बित्ती वर्स में भारती अर्थ व्यवस्था 6.8% की वार्षिक ब्रिधी प्राप्त कर सकी है यानि कि 2018-19 की हमारी जो ग्रोथ रेट है वह कितनी है 6.8% तो इस पॉइंट को ध्यान में र 2019-19 में भारती अर्थ व्यवस्था की ग्रोथ रेट यानि विकास दर क्या थी तो ये पॉइंट हमको ध्यान रखना है कि 2018-19 में जो भारती अर्थ व्यवस्था है वह 6.8% की वार्षिक ब्रिधी प्राप्त कर सकी थी किंद्री सायंखी की कारियाले यानि CSO के आकड़ों के हवाले से आर्थिक समिक्षा में बताया गया कि वर्ष 2018-19 में प्रचलित मुल्यों पर वह प्रात्मिक छेतर यानि क्रिशी, वानिकी और मात्सेकी ये प्रात्मिक छेतर है प्रात्मिक छेतर का योगदान 16.1 प्रतिसत रहा क्रिशी, वानिकी और मात्सेकी यानि की प्राइमरी सेक्टर का योगदान था वो 16.1 प्रतिसत था उद्योग उद्योगों का योगदा तीन प्रतिस्ट रहा आर्थिक समिक्षा 2018-2019 में बताया गया कि क्रिसी वानकी और मात्सिकी में 16-10-1% का योगदान उद्योगों का योगदान 29-6% का योगदान और सेवाच्षित्र का योगदान हुआ 14-10-3% रहा तो ये पॉइंट महतपूर रहा है आगे बढ़ते हैं आर 2011-12 से बनी हुई है इस पॉइंट को फिर से मैं पढ़ता हूँ और ध्यान से समझेगा आर्थिक समिक्षा में बताया गया कि GDP के प्रतिसत के रूप में सकल घरेलू बचत दर जो हमारी बचत दर है उसमें लगातार गिरावट की स्थेथी 2011-12 से बनी हुई है और आकडों के 2017-18 में सकल बचत दर हमारी कितनी है 2017-18 में जो हमारी सकल बचत दर थी वो 30.5 प्रतिसत रही यानि 30%. यह question बराबर पूछा जाता है कि 2017-18 में ऐसा नया question जो बनेगा current का वही होगा कि 2017-18 में सकल बचत दर हमारी कुल कितनी है तो ध्यान रखेगा ये प्रतिसत आपको याद रखना होगा 30.5% सकल बचत दर रही है जिसमें सारवजनिक छेतर का योगदान केवल 1.7% 1.7% सारवजनिक छेतर का बचत दर है निजी छेतर का जो बचत दर है 11.6% और घरेली छेतर का बचत दर है वो है 17.2% दूसरा question यहाँ से पूछा जाता है कि सरवाधिक बचत किस छेतर से की जाती है सारवजनिक छेतर से निजी निगम छेतर से और घरेलू छेतर से तो सबसे ज़्यादा बचत किसमें हो रही है घरेलू छेतर में यानि हम आप जो बचत करते हैं वह बचत सरवाधिक है आर्थिक समिच्छा केंसार 2018-19 में राजपोसी घाटा GDP का 3.4% रहा यह पॉइंट में ध्यान में रखना होगा राजपोसी घाटा है जिए हमसे पूछेगा तो राजपोसी घाटा 2018-19 में कितना रहा 3.4% केंद्री बचट 2018-19 में केंद्र सरकार का कर राजपोसी बाइस दसमलो साथ लाथ करोड अरुमानित किया गया था जो कि GDP का 12.1% था सकल कर राजपोसी में 51% भाग प्रत्यक्ष करों से ये ध्यान में रखना होगा कि 2018-19 में जो हमें पूरा कर प्राप्त हुआ है उस कर में 51% भाग किसका है प्रत्यक्ष करों से और 49% भाग हमारा और प्रत्यक्ष करों से प्राप्त हुआ है यह आखड़े थोड़े अब बदल गए हैं पहले अब प्रत्यक्षकरों का योगदान हमारे कर राजस्त में ज्यादा होता था लेकिन अब यह आखड़े बदल गए हैं प्रत्यक्षकरों का योगदान 51% हो चुका है यानि कि अब प्रत्यक्षकर जो है वो है 51% और अब प्र परशिंट है उसको ध्यान में रखेगा निगम कर से हमें कूल जो राजस्त मिलता है उसमें निगम कर का योगधान सबसे अधिक है निगम कर निगमकर का योगदान सबसे अधिक है निगमकर यानि कि जो लोग नहीं जानते हैं निगमकर उनको मैं बता दूँ कि यह जो कारपोरेट टेक्स है यानि जो कमपनियों से हम टेक्स लेते हैं वह टेक्स आज भी हमारे राजस्तों में सबसे अधिक योगदान करता है अगला पॉइंट है भारत के बिदेशी ब्यापार के संबन्ध में बताया गया कि 2009-10 में भारत के वस्तुगत निर्यात जहां 175.75 अरब डालर के थे वहीं 2018-19 में बढ़कर 330.07 डालर के रहे इसी यवद में आया तो 2009-10 में जहां 288.37 अरब डालर का था जो बढ़कर 2018-19 में 514.03 अरब डालर का हो गया 2018-19 में ये पॉइंट बड़ा महत्तुण है बड़ा अकसर पूँच लिया जाता है इसने बहुत इंपॉर्टन पॉइंट है ये कि 2018-19 में सिर्ष वस्तुगत निर्यात यानि हमारा सबसे ज़्यादा निर्यात किस वस्तुगा हम करते हैं किस वस्तुगा निर्यात 2018-19 में हमने सबसे अधिक किया था तो नमबर एक पर है पेट्रोलियम उत्पाद ये ध्यान में रखना होगा पेट्रोलियम उत्पाद का हमने सरवाधिक निर्यात किया है और ये निर्यात हमारा हुआ है 2018 में इसमें 46.54 अरब डालर का दूसरा जो हमारा महत्पुल निर्यात है वस्तुगत निर्यात है वो है मोती मुल्यवान और अर्ध मुल्यवान पत्थर यानि जो हम नग पहनते हैं वो मोती और जो नग होते हैं उनका निर्याद हमने दूर्सरे रंबर पर सरवाधिक किया है वो है 25.98 अरब डेलर का और तीसरा जो हमारा सरवाधिक निर्याद हुआ है वो है ड्रग फार्मिलेशन और जैविक पदार्थों का और ये निर्याद हम सरवाधिक निर्यात किये गए हैं 2018-19 में इसी वर्ष में आयात किसका हुआ है यह देखते हैं 2018-19 में सिर्फ जो वस्तुगत आयात है उसमें भी आयात पहले से भी यही नंबर एक पर रहा है पेट्रोनियम यानि कच्छा तेल जो हम खरीते हैं उसका निर्यात सबसे उसका आय जीरो चार अरब डालर का दूसरे स्थान पर सोन का योग आयात रहा यानि सोना हमारा दूसरे नंबर का आयाती तवस्तु है 2018-19 के बजट के नसार और तीसरा जो आयाती तवस्तु है मोती और मुलिवान अर्द मुलिवान पत्थर यह 27 इसमलव 08 अरब डालर के रहे तो उत्पाद को हम बेचते भी हैं दूसरे दिसों में निर्यात भी करते हैं जिन दिसों में वो नहीं पाया जाता है इसलिए वह हमारा निर्यात जो है पेट्रोलियम जो पदार्तों से निर्यात निर्मित वस्तु है तयार करके हम बेचते हैं वह निर्यात हमारा सरवाधिक न निर्यात के जा रहा है यानि वस्तुगत निर्यात की मामले में भी हमारा पेट्रोलियम उत्पाद नंबर एक पर है और कच्छा तेल तो हम सबसे ज़्यादा आयात करते ही हैं अब 2018-19 में कौन-कौन से देश थे जहां हमने सरवाधिक निर्यात किया है निर्यात यानि अपना सामान दूसरे उस देश में भेजा है तो 2018-19 में हमारा सबसे प्रमुख निर्यातक डेश रहा है संयुक्त राज अमेरिका यानि USA में 52.42 अरब डालर का हमने निर्यात किया है दूसरा हमारा निर्यातक डेश रहा है संयुक्त अरब अमीरार जिसे UAE कहते हैं और यहां हमारा निर्यात रहा 30.09 अरब डालर का तिसरे नंबर पर चीण का स्थान रहा है ज shifting जहां हमारा सरवाधिक निर्यात हुआ है 16-17-17-17-16 तो ये हमारे प्रमुख निर्यातक तीन प्रमुख निर्यातक देस है जहां पर हम सरवाधिक निर्यात किये हैं 2018-19 वर्स 2018-19 में तो नमबर एक पर साइंट राज अमेरिका, नमबर दो पर साइंट अरब अमीराथ और नमबर तीन पर चीन इसी वर्स में यानि 2018-19 में ही प्रमुख आया तक देश कौन-कौन से रहे यानि सबसे अधिक सामान हमारे हाँ कहां से आया इस वर्स में तो चीन नमबर एक पर है, 70.32 अरब डालर इतने अरब डालर का हमारे हाँ चीन से सामान आयाथ हुआ है यानि हमारा सबसे बड़ा आया तक देश जो है वो चीन है दूसरे नमबर पर साइंट राज अमेरिका रहा जहां से 25.55 अरब डालर का सामान आया और तीसरा साइंट अरब अमीरात रहा जहां 21.74 अरब डालर का तेल मागाया गया तो चीन और साइंट राज अमेरिका साइंट अरब अमीरात ते तीनों देश नमबर एक नमबर दो और नमबर तीन पर पर प्रमुक आया तक देश रहे ये तो हमारा आर्थिक समिख्षा रहा इसी वीडियो में हम केंदरी बजट जो हमारा दूसरी गवर्मेंट जब एंडिये की दूसरी गवर्मेंट आई तो जुलाई में 5 जुलाई को उसने दूसरा नियमित बजट पर पारित किया और उस नियमित बजट से आप से question पूछे जा सकते हैं बहुत ज़्यादा बदलाओ इस बारकर में नहीं किया गया है इसलिए बहुत महत्पूर कोई बड़ा question इसमें नहीं बनता है लेकिन चुकि बजट है बजट से कुछ question पूछ लिए जाते हैं इसलिए हम देखेंगी कौन सा question पूछा जा सकता है तो बजट की हम चर्चा करेंगे और देखेंगी कि क्या question बोल सकता है यहां से केंद्री बजट 2019-20 यह हमारा topic है केंद्री बजट 2019-20 नए जनादेश के साथ सत्ता में आई मोदी सरकार टू के इस दूसरे कारेकाल का पहला बजट बित मंतरी निर्मला सीता रमन ने पांच जुलाई 2019 को लोग सभा में प्रस्तुत किया बिती वर्स 2019-20 के लिए किंद्र सरकार का यह final बजट था तो सबसे पहले इस point से क्या question पूँच सकता है कि निर्मला 2020 का जो बजट है वो किस ने प्रस्तुत किया है तो बित मंतरी कौन है निर्मला सीता रमन तो बित मंतरी निर्मला सीता रमन ने 2019-20 का बजट प्रस्तुत किया किस दिन प्रस्तुत किया यह थोड़ा ध्यान में रखना है तो यह कौन सा दिन था पांच जुलाई 2019 का दिन था जिस दिन पूर्ण बजट हमारा पारिट किया गया अगला पूर्ण देखते हैं 2019-20 के फाइनल बजट में किसी बड़ी यों लोग नुभावन घोसनाओं से बचते हुए नए भारत के लिए ध्यान किंद्रित करने का प्रयास किया गया है बजट 2019-20 के दावरान सरकार का कुल बैए 27,446,349 करोड रुपए अनुमानित किया गया है इस अनुमानित बैग की आपुर्ती 19,62,761 करोड रुपए राजस्तो प्राप्तियों से और 8,23,588 करोड रुपए की आपुर्ती पूंजी गद प्राप्तियों से प्राप्त करने की बात बजट प्रस्ताव में कही गई है बजट 2019-20 में जो आकले हैं पूछे जाते हैं वो तो हमको द्हार में रखना होगा जो 1920 में राजस्तो घाटा का अनुमान किया गया है वो है 2,3 प्रस्त यानि निशन congress में है जो राजस्तो होगा होगा वह है 2,3 प्रस्त अनुमानित किया गया है प्रभावी राजस्तो घाटा ये 1.3% अनुमानित किया गया है राजकोसी घाटा 3.3% अनुमानित किया गया है और प्रात्मिक घाटा 0.2% यानि 0.2% अनुमानित किया गया है ये हमको थोड़ा डाटा याद रखना होगा कि 2019-2020 के बजट में राजस्तो घाटा क्यानमानित किया गया है राजकोसी घाटा क्यानमानित किया गया है और प्रातमी घाटा क्यानमानित किया गया है ये थोड़ा हमको डाटा याद रखना होगा अगला पॉइंट है ब्यक्तिकत आयकर की दरों में कोई परिवर्तन इस बजट में नहीं किया गया है पांच लाख तक की सालाना कर योग्य आयवालों को आयकर से मुक्त रखा गया है ये पहले भी प्रावधान था और इसी प्रावधान को बरकरा रखा गया है कि ब्यक्तिगत आयकर में 5 लाख रुपए तक की आय को प्राप्ट करता है साल भर में तो उस पर कोई टेक्स नहीं लिया जाएगा ये पहले भी प्रावधान था 5 लाख तक का तो उसे न तो बढ़ाया गया है नहीं घटाया गया है पांच लाख तक की सालाना कर योग आयवालों को आयकर से मुक्त रखा गया है तो ये भी ध्यान रखेगा यहां से कोश्चन पूच सकता है कि ब्यक्तिगत आयकर में कितनी लाख रुपए तक की छूट दी गई है तो आप 5 लाख रुपए तक की छूट है इसको आप ध्यान में रखेगा करकी सभी दरों को पुरुवत रखते हुए एक करोड सालाना आएवालों पर सरचार्ज में बृद्धी की गई है इस वजट में थोड़ा परिवर्तन ये किया गया है करमे की जिनकी आए सालाना आए एक करोड रुपए या उससे अधिक है उस पर जो सरचार्ज लगा जाता है तो इस सरचार्ज में इस वजट में बृद्धी की गई है क्या बृद्धी की गई है एक करोड से दो करोड आए वालों पर जिनकी आए एक करोड से दो करोड रुपए के बीच है अब सरचार्ज 15% के अस्थान पर पहले 15% देना पड़ता था कि अस्थान पर 25% कर दिया गया है इसको पॉइंट करें ना है एक करोड से दो करोड आए वालों पर जो सरचार्ज लगता था पहले सरचार्ज 15% था इसे बढ़ा करके 25% कर दिया गया है तथा दो करोड से अधिक आए की इस्थिती में सरचार्ज 37% कर दिया गया है ये थोड़ी बदलाओ किये गये हैं लेकिन बड़ी आए वालों के ल मतलब जो आय हमारी है वो कहां से कितनी आय प्राप्त होती है यदि हम कुल आय को एक उपया माने तो हमारी कितनी आय कहां से हो रही है इसको हम ध्यान देंगे तो देखते हैं कि कहां से कितनी आय हो रही है हमारी करभिन जो राजस्व है, वो हमारा कर से अलग भिन राजस्व है, वो है 9 पैसा, 9 पैसा हमें प्राप्त होगा करभिन राजस्व से, 19 पैसा प्राप्त होगा हमको GST से, वस्तविम सेवा कर से, केंदरी उत्पात सुल्क से हमको 8 पैसा प्राप्त होगा, सीमा सुल्क से हम को चार पैसा प्राप्त होगा, आय कर से सोलह पैसा प्राप्त होगा, निगम कर से 21 पैसा प्राप्त होगा, आप देख रहे हैं, उसके पहले भी हमने आर्थिक समीशा में बताया था, कि सबसे ज़्यादा आय हमारी कहां से प्राप्त होती है, कार्पोरेट टेक्स से, जो कंप प्राप्तियां हैं, वहां से हम तीन पैसा प्राप्त करते हैं, तो यह हमारा एक रुपया यदि हम कमाएंगे, तो वह कहां से, यदि हम पूरे बजट को एक रुपया मानें, तो कहां से कितना पैसा हम प्राप्त कर रहे हैं, अब इस बजट में बताया गया है, कि हम 2019-2020 के पेंशन पर पांच पैसा खर्च होगा, यानि एक रुपया जो हमें प्राप्थ होगा उसमें पेंशन पर पांच पैसा खर्च होगा, सुलकों और करों में राजयों का हिस्सा है, उस राजयों का हिस्सा जो हमको एक टैक्स मिलता है, उस टैक्स को राजयों में बितरित करना ह तो एक पैसा जो हमें प्राप्थ होगा, कुल हमारी पूजी प्राप्थ होगा, उसमें से 23 पैसा हमें राजों के हिस्से में डालना होगा, बित आयोग और अन्य अंतरंट में हमें 7 पैसा देना होगा खर्च करना है, आर्थिक सहायता में 8 पैसा खर्च करना है, रक्षा छेत पर 13 पैसा खर्च हो रहा है, केंदर की प्रायोजी टिय जनाओं पर 9 पैसा खर्च हो रहा है, अब यह आप सोचेंगे कि दुनों एक ऐफी चीज़ है, यह केंदर की नई योजना पर है और यह प्रायोजी टिय जना, जो पहले से चली आ रही भी होज़ना है उस पर 9 पैसा है और अन्यवे हमारा 8 पैसा है तो यह हमारा बजट जो 2018-2019 के इसार हमारा पैसा कहां कितना खर्च होगा तो ध्यान रखेगा जब भी ऐसा पोंचा जाएगा 2018-2019 के बजट में सबसे ज़्यादा खर्च कहां पर हो रहा है तो करों में जो राजों का हिस्सा है इसको निकाल दिया जाता है क्योंकि यहां भी बजट जो है इसको माना नहीं जाता है क्योंकि यह राज्यों को ही बित्रित किया जाता है तो यह मिला कर पैसा राज्यों के पास पहुँचता है तो हमारा जो सबसे ज़्यादा खर्च है वह है ब्याज अदाएगी पर ही है अर्थव्यवस्था की इस्थिती पर प्रकास डालते हुए बित मंत्री निर्मला सीता रमन ने अपने बजट भासन में बताया कि 2014 में उनकी सरकार के गठन के वर्ष भारती अर्थव्यवस्था का आकार 1.85 ट्रिलियन डॉलर जब 2014 में पहली बार सरकार का गठन हुआ था एंडिये सरकार का तो उस समय भारती अर्थव्यवस्था 1.85 ट्रिलियन डॉलर थी जो 5 वर्षों में बढ़कर 2.7 इस पॉइंट को भी ध्यान रखना है कि 2.7 ट्रिलियन डॉलर हो चुकी है और बरतमान में यह सात्वी बड़ी अर्थव्यवस्था हो चुकी है इस बित्ती वर्ष में 3 ट्रिलियन डॉलर हो जाने का अनुमान है इस पॉइंट को भी आपको ध्यान में रखना होगा बित्त मंत्री के अंसार बजट 2019-20 में हमारी भारती अर्थव्यवस्था कितने ट्रिलियन डॉलर होने की का अनुमान है ऐसा कुछन पूछते हैं तो आप बताएएगा कि 3 ट्रिलियन डॉलर हो जाने का यह अनुमान है बजट 2019-20 के अंसार अगले पॉइंट को देखते हैं 1.5 करोड तक के वार्षी कारोबार वाले खुदरा ब्यापारियों वच्छोटे दुकानदारों के लिए प्रधान मंत्री कर्मयोगी मानधन योजना नाम से नई पिंसन योजना की घोशना की गई है इस पॉइंट को ध्यान में रखेगा योजना जो है किसके लिए है खुदरा ब्यापारियों के लिए जिनका वार्षी कारोबार डेड़ करोड रुपए तक का है छोटे दुकानदारों के लिए प्रधान मंत्री कर्मयोगी मानधन योजना नाम से नई पिंसन योजना की घोशना की गई है मत्ष पालन को क्रिसी में सामिल किया गया है इस छेतर के लिए प्रधान मंत्री मत्ष संपता की घोशना की गई है किसानों के लिए बड़े पैमाने पर उत्पादन के लाभ सुनिश्चित करने के लिए अगले पांच वर्सों में दस हजार किसान उत्पादक संगठनों के लिए अगले पांच वर्सों में दस हजार किसान उत्पादक संगठनों के गठन की योजना की घोशना की गई है कि अगले पांच वर्सों में दस हजार किसानों को एक उत्पादक संगठन की रूप में संगठित किया जाए गा सामाजिक सुरक्षा को नया आयाम प्रदान करते हुए देश में पहली बार सोचल इस्टाउक एक्चेंज की अस्ठापना का प्रस्ताओ किया गया है अब ये आगे चलकर कहा स्ठापिक किया जाएगा ये देखा जाएगा लेकिन पहली बार ये बजट में सामाजिक सुरक्षा को नया आयाम प्रदान करते हुए देश में पहली बार सोसल स्टाक एक्सचेंज की अस्थापना की का प्रस्ताओ बजट 2019 में 2020 में किया गया है तो ये कुछ बजट से महतपूर टॉपिक थे बहुत महतपूर पॉइंट थे जो बजट से और आर्थिक समिशासे थे तो ये बजट तक का हमारा जो करेंट अफेर्स है वो कंप्रीट हो गया है जो बच्चे हमारे लोवर PCS का इजाम दे रहे हैं या जो सितंबर में जो भी एजाम होने वाले हैं सितंबर की एजाम के लिए मैं बिसे सुरुख से बात कर रहा हूँ उनके लिए मैं बता दूँ कि चुकि एक सितंबर को पहले एजाम प्रस्ताविक था अगस्त में ही आपका पेपर बन कर कंप्रीट ह चुका था इसलिए हमारा जो करेंट अफेर्स है वो हमको जनवरी से लेकर जून तक का और हमने 10 जुलाई तक की घटनाओं को समलिप कर लिया है और विशे सुरुप से बजट तक की जो घटनाएं हैं उनको हमने समलिप कर लिया है और एक चीज और बताते हैं कि हमारा चुकी उनके लिए बात कहने जा रहा हूं कि आप मार्च, अप्रेल, मई और जून ये चार महीने की घटनाएं बहुत बारीकी से जो हमने पॉइंट कराए हैं उनको ध्यान से पढ़ेगा और उमीद करता हूं कि मैक्सिमम आपकी कोश्चन इनी चार महीने से होंगे बाकी आपको जनवरी से ही घटनाओं को पढ़ना है जैसा दिया जा रहा है लेकिन आप इन चार महीने की घटनाओं को बहुत कोशिज कर सकते हैं कि ज्यादा तर घटनाए हमारी हमने ऐसा आकलन किया है कि जिस महीने एग्जाम होता है उसके तीसरे चोठे और पांसमे महीने की सबसे तो हमारी कोश्चन उस महीने के गलत नहोंने पाएं क्योंकि मैक्सिमम कोश्चन उसी महीने से होते हैं आल दे वेस्ट